जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh Foji. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे ssb hcm के प्रमोशन के बारे में कि ssb hcm जब भर्ती हो जाता है और भर्ती होने के बाद जब वो अपनी पूरी सर्विस करता है तो पूरी सर्विस में वो लास्ट किस रैंक तक पहुंच जाता है, उस रैंक तक पहुंचने के लिए कितना समय लगता है, एक रैंक से दूसरे रैंक में प्रमोट होने के लिए कितना समय लगता है। इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। इसके अलावा अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें। तो दोस्तों, अगर हम बात करें ssb hcm की प्रमोशन की, तो ssb hcm की जो रैंक होती है वो हेड कांस्टेबल रैंक होती है, यानी कि जिसको तीन फित्ती लगी रहती हैं। तो अगर एक जवान कांस्टेबल से भर्ती होता है, उसको हेड कांस्टेबल बनने के लिए कम से कम भी पंद्रह साल लग जाती हैं। और आप डायरेक्ट हेड कांस्टेबल से भर्ती होते हैं तो आपको इतना फ़ायदा हो जाता है कि आप डायरेक्ट हेड कांस्टेबल से भर्ती होने से आपको जो एक बड़ा पहाड़ होता है हेड कांस्टेबल बनने के लिए, वो आपने पहले पार कर लिया है। इसके बाद में अगला जो आपका प्रमोशन होता है वो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल के लिए होता है। तो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल बनने के लिए कम से कम भी छः से सात साल आपको लग जाती है। जो पहला प्रमोशन होता है ये जल्दी हो जाता है, इसे टाइम तो पाँच साल के लिए बोला जाता है, लेकिन पाँच साल में नहीं हो पाता, कम से कम छः साल चाहिए। छः से सात साल आठ साल तक आपको ए एस I am बनने में लग जाती है। ए एस I am के बाद में जो आपको अगला जो रैंक मिलती है वो मिलती है सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल के लिए। तो सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। ए एस I am बनने में आपको कम टाइम लगता है, लेकिन ए एस I से एस I यानी कि जब आपके कंधे पे दो स्टार आएंगे तो उसमें आपको कम से कम दस साल लगेगी। दस से बारह साल भी लग सकती, तेरह साल भी लगती, लेकिन मिनिमम दस साल का टाइम आपको चाहिए चाहिए एस I बनने के लिए, क्योंकि सब इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल की वैकेंसीज कम रहती हैं। एक यूनिट के अंदर अगर हम बात करें बटालियंस के अंदर तो एक या दो एस I am होते हैं, तो आपको एस I am बनने में कम से कम दस साल चाहिए, दस से ऊपर लगती है, कम नहीं ले जाएंगे। इसके अलावा अगर हम वर्क प्रोफाइल की बात करें तो चाहे आप हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल हो, चाहे आप ए एस I बन जाओ, चाहे आप एस I बन गए, लेकिन आपको काम वही करना है, ऑफिशियल काम करना है आपको। लेकिन आपको ये हो जाता है कि जो आपकी जवाबदारी है वो आपकी बढ़ जाती है। इसके अलावा आपका जो काम होता है, आपके काम के दौरान आपको असिस्टेंट मिल जाता है। जैसे आपकी रैंक बढ़ेगी जवाबदारी ज़रूर बढ़ेगी आपकी, लेकिन जवाबदारी के साथ साथ में आपको असिस्टेंट के रूप में और आपको सेल्फ कमांड मिल जाती है। अब मान लो कि एस I am बन जाता है, एस I am बनने के जिस यूनिट के अंदर एस I am बन के बैठे हैं वहाँ पे जो हेड क्लर्क होता है इंस्पेक्टर, वो छुट्टी पे चला गया, या मान लो वो किसी काम से, किसी सरकारी काम से बाहर गया है, या वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, ट्रांसफ़र आ गया, तो एक एस I भी हेड क्लर्क की ड्यूटी करता है, यानी कि जो इंस्पेक्टर का चार्ज होता है वो एस I को दे दिया जाता है। तो जैसे जैसे आपकी रैंक बढ़ती जाती है आपकी जवाबदारी बढ़ती रहती है।
फिर एस I am के बाद में नंबर आता है इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल का। तो एस I am से इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल, ये एक पोस्ट ऐसी होती है कि यहाँ तक मैक्सिमम जवान पहुँच जाते हैं। जो हेड कांस्टेबल से भर्ती होता है वो लास्ट इस रैंक तक पहुँच जाता है इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल तक। इसको हेड क्लर्क भी बोला जाता है। एक यूनिट के अंदर जो सबसे मिनिस्ट्रियल स्टाफ के अंदर जो सबसे बड़ा हेड होता है इंस्पेक्टर रैंक का होता है, जिसको इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल बोला जाता है। वो पूरी ऑफिस का चार्ज, जितने भी S I M, A S I M, head constable ministerial होते हैं वो सारे उसी के अंडर काम करते हैं और उसी से पूछ के और सभी डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो चेक करके ही आगे हेड जो अथॉरिटी होती है उसके पास में भेजता है। तो जो ये रैंक होती है यहाँ तक मैक्सिमम जो एच एम होते हैं वो पहुँच जाते हैं। इसके जो पूरी सर्विस करते हैं, ये नहीं कि आप 20 साल नौकरी करके पेंशन आ गए तो उसमें आप इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल तक पहुँचने के चांस आपके कम रहते हैं। इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल बनने के लिए आपको एस I am से भी वही कम से कम भी 10 साल का समय आपको चाहिए, 10 से ज़्यादा समय आपको लग जाता है। इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल बनने के बाद में आपका वर्कलोड है वो थोड़ा कम हो जाता है। आप अगर किसी भी ब्रांच में अगर आप बड़े ऑफिस के अंदर काम कर रहे हैं, मतलब आप आईजी ऑफिस के अंदर हैं या डायरेक्टरेट के अंदर हैं, तो वहाँ पे आपको किसी भी एक पर्टिकुलर जो ऑफिस होती है, ब्रांच होती है, उसका चार्ज दे दिया जाता है। आपके अंडर में S I M, A S I M, H M काम करते हैं, आपको काम नहीं करना पड़ता, लेकिन आपको डीलिंग करनी पड़ती है, उनको देखना पड़ता है, एक प्रकार से सुपरविजन आपको करना पड़ता है। इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल के बाद में नंबर आता है असिस्टेंट कमांडेंट का। तो असिस्टेंट कमांडेंट सब लोग नहीं बन पाते। असिस्टेंट कमांडेंट एंड गजटेड अफसर की रैंक होती है। तो इंस्पेक्टर से असिस्टेंट कमांडेंट बनने के लिए, क्योंकि मैक्सिमम जो एच एम होते हैं वो इंस्पेक्टर मिनिस्ट्रियल तक की रैंक से रिटायर्ड आ जाते हैं, लेकिन असिस्टेंट कमांडेंट वो लोग बनने के ज़्यादा चांस रहते हैं जो जवान कम एज में भर्ती हो जाते हैं। अब मान लो एक जवान अठारह साल में भर्ती हो रहा है, एक जवान मान लो पच्चीस साल में भर्ती हो रहा है, या जैसे भाई आरक्षण उसको मिल रहा है तो सत्ताईस अट्ठाईस साल से भर्ती हो रहा है, तो उसमें और उसमें थोड़ा फ़र्क होता है। तो एक जो जवान का जो भर्ती होने के समय एज रहती है वो एज फैक्टर मायने रखता है आप असिस्टेंट कमांडेंट बनने के लिए। अगर आप कम एज में भर्ती होते हैं, आपका सर्विस रिकॉर्ड अच्छा रहता है और आप लाइफ टाइम सर्विस करते हैं तो आप असिस्टेंट कमांडेंट की रैंक तक पहुंच जाते हैं। असिस्टेंट कमांडेंट लास्ट रैंक होती है और एक गजटेड ऑफिसर रैंक होती है। असिस्टेंट कमांडेंट बनने के बाद में आपकी जो पोस्टिंग होगी वो यूनिट वगैरह में नहीं होती, आपकी पोस्टिंग हायर ऑफिस के अंदर रहती है। दोस्तों ये थी प्रमोशन से संबंध में छोटी सी जानकारी। और S S B H M से संबंध में मेरे जितने वीडियो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जय हिंद।